अस्सलामुअलैकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको फ़र्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब के एक सबक आज़ादी की राह में का ख़ुलासा बयान करेंगे बहवाला मुसन्निफ़ के साथ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब। Pardhai Ghar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है। आज़ादी की राह में मुसन्निफ़ का हवाला। इस सबक की मुसन्निफ़ा हैं ख़दीजा मस्तूर। ख़दीजा मस्तूर 1927 में लखनऊ में पैदा हुई और उनका इंतकाल 1982 में हुआ। ख़दीजा मस्तूर को 20वीं सदी की अहले कलम शख्सियात में मुमताज़ मुकाम हासिल है। ख़दीजा मस्तूर के अफ़सानों और नावलों की अहम ख़ुसूसियात इनका हकीकत पसंदाना अंदाज़ है। वो जो कुछ हकीकत पसंदाना निगाह से देखती हैं, बेझिझक बयान करने में आर महसूस नहीं करती। इनकी तहरीरों में हमें इंसान और इंसानियत से लगाव दिखाई देता है। इनकी तहरीर से मोहब्बत का झरना बहता दिखाई देता है। वो अपने तमाम एहसासात के साथ इंसानों से हमदर्दी रखती हैं और इसका इजहार अपनी तहरीरों में करती हैं। आज़ादी की राह में खुलासा। सबक आज़ादी की राह में ख़दीजा मस्तूर ने तक़सीम हिंदुस्तान से कबल का एक वाक़या बयान किया है, जो एक अंग्रेज़ अफसर और मुसलमान के दरमियान रोनुमा हुआ। नावल की हीरोइन के वालिद एक सरकारी दफ्तर में मुलाजिम थे। वो अंग्रेज़ों से सख्त नफ़रत करते थे, मगर सरकारी मुलाजिम होने की वजह से उनकी ताबेदारी करने पर मजबूर थे। एक दिन इन्हें इतला मिली कि अंग्रेज़ अफसर इस इलाके के दौरे पर आने वाला है। ये इतला मिलते ही आलिया के वालिद पहले से मसरूफ़ हो गए, क्योंकि अंग्रेज़ अफसर के इस्तकबाल, क़याम और तआम का इंतज़ाम इनको ही करना था। जिस दिन वो इंतज़ामात में मसरूफ़ थे, उस दिन बहुत देर से घर आए। जब आलिया के वालिद घर आए तो उन्होंने अपने घर वालों को हिदायत की कि वो कल रात को इस अंग्रेज़ अफसर को खाने पर मदऊ करेंगे, इसीलिए खाना नहायत एहतमाम के साथ तैयार किया जाए। ये सुनकर आलिया की वालदा आलिया के वालिद का मजाक उड़ाने लगी कि एक तरफ तो तुम अंग्रेज़ों से नफ़रत करते हो और इन्हें बुरा भला भी कहते हो, दूसरी तरफ तुम्हारे खुशामदाना रवैया का ये हाल है कि तुम इनकी खातिर मदारत का इंतज़ाम भी कर रहे हो। वो अपनी बीवी को इस तानाज़नी से नाराज़ होकर कहता है कि अगर अंग्रेज़ अफसर की खुशामद ना करूं तो तुम भीख मांगने पर मजबूर हो जाओगे। दूसरे रोज़ आलिया के वालिद सुबह ही दफ्तर चले गए। वो हस्बे मामूल दोपहर को घर नहीं आए। आलिया और इसकी वालदा खाना पकाने के इंतज़ाम में मसरूफ़ रहीं और कई किस्म के खाने तैयार किए, जिनमें कबाब और कोफ्ते भी थे। आलिया के वालिद अभी तक भी घर नहीं पहुँचे थे। इस ताख़ीर पर आलिया और इसकी वालदा बेहद परेशान थीं। वो इसी घबराहट में थीं कि दावत का इंतज़ाम कराने के बाद वो अभी तक घर क्यों नहीं आए। अचानक दफ्तर का एक चौकीदार भागता हुआ आया और बगैर इजाज़त घर के अंदर दाखिल हो गया और उसने कहा कि मुआयने के दौरान अंग्रेज़ अफसर ने आलिया के वालिद को गालियाँ दी और दोनों में किसी बात पर झगड़ा हो गया। वो इस ज़िल्लत को बर्दाश्त ना कर सके और रोल से अंग्रेज़ का सर फाड़ दिया। इस पर पुलिस इन्हें गिरफ़्तार करके ले गई। ये खबर मिलते ही घर में कोहराम मच गया। माँ बेटी ज़ारो कतार रोने लगी और दोनों ने पुलिस स्टेशन जाने का इरादा किया, मगर मुलाजिम ने इन्हें जाने नहीं दिया। जब ये इतला आलिया के चचा और मामू को मिली तो मामू ने अंग्रेज़ों की हिमायत में ये कहकर मदद करने से इनकार कर दिया कि इकदाम कत्ल बड़ा जुर्म है, ऐसे आदमी के अहले खाना की मदद करना ख़तरे से खाली नहीं है। आलिया के चचा ने सबको तसल्ली दी और घर का सामान बंधवा कर तांगों में लदवा दिया और वो ख़ुद वहाँ से रुखसत होने लगे। तांगा अभी चलना शुरू ही किया था कि आलिया की नज़र इसके school की ईसाई निगरान पर पड़ी। वो दौड़ती हुई उनकी तरफ आ रही थी। ईसाई औरत ने इन लोगों से अपने हमदर्दाना जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि तुम सब खुशी से रहना, गम करने की ज़रूरत नहीं है। आलिया के वालिद शरीफ आदमी हैं, तुम्हारा मुल्क ज़रूर आज़ाद होगा। और इसके बाद वो ईसाई औरत खुदा हाफिज़ कहकर तांगे से दूर हट गई और वो लोग भी रवाना हो गए। ये मज़मून ख़दीजा मस्तूर के मशहूर नावल आंगन से लिया गया है। आंगन ख़ुद एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे मुराद वो मुस्लिम माशरा है जिसके अफराद सियासी तौर पर बटे हुए थे। कोई मुस्लिम लीग में था तो कोई कांग्रेस में। गर्ज़ ये नावल क़याम पाकिस्तान से पहले मुसलमानों की जद्दोजहद आज़ादी का एक मुअस्सर बयान है। इस सबक में जैसा कि इस उन्वान से ज़ाहिर है कि आज़ादी की राह में क्या कुछ होता है और क्या कुछ करना पड़ता है। उस वक्त मुसलमान अंग्रेज़ों की मुलाज़मत तो करते थे, लेकिन उनके तर्ज़ अमल से मालूम होता था कि वो अंग्रेज़ों से नफ़रत करते हैं। मुसलमान अंग्रेज़ों का महकूम ज़रूर था, लेकिन अपनी इस्लामी गैरियत और हमियत को पामाल होते नहीं देख सकता था। गोया हर मुसलमान आज़ादी की राह में एक सच्चा मुजाहिद था। तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको आज़ादी की राह में सबक का ख़ुलासा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और इसका मरकज़ी ख़याल भी समझ में आ गया होगा। आपने इसको बहुत अच्छे से समझना है क्योंकि इससे रिलेटेड आपके पेपर में ख़ुलासा आ सकता है। अपना बहुत सारा ख़याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको फ़र्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब के सिन्फ़ यानी तंज़ व मज़ाह से एक सबक का ख़ुलासा बहवाला मुसन्निफ़ बयान करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
बाईसाइकिल की तालीम।
ये सबक मोहम्मद उमर शौकत थानवी का लिखा हुआ है। मोहम्मद उमर शौकत थानवी 1907 में पैदा हुए और उन्नीस में उनका इंतकाल हुआ। नाम मोहम्मद उमर था और शौकत तखल्लुस के तौर पर इस्तेमाल होता था और शौकत थानवी के नाम से मशहूर हुए। यूपी के मशहूर कस्बे थाना भून के रहने वाले थे। शौकत थानवी की ज़बान बहुत सादा, आम फ़हम और शगुफ्ता है। इनकी तहरीरों में बला की रवानी है। वो अपनी इल्मियत का मुज़ाहिरा नहीं करते, बल्कि वाक़यात को ऐसी तरतीब और ऐसे अंदाज़ में पेश करते हैं कि संजीदा आदमी भी बेलब होने पर मजबूर हो जाता है। यही इनके फ़न की कामयाबी का राज़ है और इसीलिए इनकी तहरीरों को ज़बरदस्त अवामी मकबूलियत हासिल हुई। बाईसाइकिल की तालीम। खुलासा। ये खुलासा मुसन्निफ़ ने अपने बचपन के दौर की एक कहानी बयान की है, जिनमें उन्होंने बताया है कि बचपन में मुसन्निफ़ यानी शौकत थानवी अपने दूसरे हम उम्रों को जब बाईसाइकिल पर सवार हुआ देखते थे तो उनमें भी बाईसाइकिल का शौक़ पैदा हुआ। अगरचा कद अभी इतना नहीं हुआ था कि पैर पैडल तक आसानी से पहुंच जाता, लेकिन फिर भी उनके अंदर शौक़ बढ़ता गया और इश्क की सूरत इख्तियार कर गया। उन्हें हर वक्त इसी बात की आरज़ू रहती कि बाईसाइकिल पर बैठकर अपने हम उम्रों के साथ हवा में तैरते फिरें। इसी का तज़किरा करते और ख्वाब भी बाईसाइकिल के नज़र आते। मुसन्निफ़ के बुज़ुर्गों को इसका इल्म था। वो उनकी इस कैफ़ियत से बहुत ज़्यादा तंग थे, इसीलिए वो मुसन्निफ़ को हमेशा मुतमईन करने की फ़िक्र में लगे रहते। उनके बड़ों का कहना ये था कि पहले वो सवार होना सीख लें, फिर वो मुसन्निफ़ को बाईसाइकिल ख़रीद कर दे देंगे। लेकिन मुसन्निफ़ ने ये ज़िद लगाई कि पहले ख़रीद कर दें, फिर वो सीखेंगे। आखिर दोनों की बात इस बात पर आकर ठहरी कि किसी पुरानी बाईसाइकिल पर पहले सवार होने की मश्क कर लें और फिर अगर वो सीख गए तो फिर उनके बड़े उन्हें ख़रीद कर भी दे देंगे। आखिरकार इस बात पर मुसन्निफ़ भी राज़ी हो गए और उन्होंने किसी पुरानी बाईसाइकिल पर सवार होने की मश्क कर ली।
शौक़ भी क्या चीज़ है, जायज़ नाजायज़ की तमीज़ ही उठा देता है। इसकी तकमील में जो भी ज़राए इख्तियार किए जाएँ दुरुस्त ही मालूम होते हैं। चुनाचा एक दिन एक बुज़ुर्ग अपनी बाईसाइकिल पर सवार मुसन्निफ़ के घर उनसे मिलने आए और उन्होंने अपनी बाईसाइकिल को बाग की सड़क के किनारे खड़ा किया। मुसन्निफ़ के अंदर जो शौक़ था बाईसाइकिल चलाने का, उन्होंने उसकी इब्तिदा शुरू कर दी, यानी वो उस बुज़ुर्ग की बाईसाइकिल पर अपनी मश्क करना चाहते थे, इसीलिए वो उसे अपने साथ ले गए। जब उन्होंने पैडल पर पाँव रख कर दूसरा पैर उठाया तो बाईसाइकिल एक तरफ लेट गई और मुसन्निफ़ उसके अंदर फंस गए। लेकिन उन्होंने फिर भी इसकी परवाह नहीं की और उन्होंने दोबारा कोशिश की और अब वो साइकिल थोड़ी दूर चली और फिर इसी तरह से दोबारा गिर गई और इस तरीके से गिरी कि मुसन्निफ़ भी बाईसाइकिल के साथ कलाबाजी खाते हुए नीचे गिर गए। इसके बावजूद भी मुसन्निफ़ कोशिश करते रहे। अब मुसन्निफ़ को इस हद तक मश्क हो गई थी कि वो बाईसाइकिल के साथ गिरते नहीं थे, संभल जाते थे। चुनाचा वो एक दरख्त का सहारा लेकर उसकी गद्दी पर बैठ गए और बाईसाइकिल को छोड़ दिया। ये बड़ी तेज़ी से चली। खैर ये हुई कि वो नाले के पुल से टकरा गई और हम मुंह के बल गिर पड़े। अगर ऐसा ना होता तो यकीनन नाले में ही गिरते। दूसरी मर्तबा वो फिर बाईसाइकिल पर सवार हो गए। अब की मर्तबा तो उनके सामने धोबनें आ गईं और उन्होंने लाख बचने की कोशिश की, लेकिन फिर भी वो उनसे टकरा गए और उन धोबनों में से एक बूढ़ी धोबन ने उन्हें चारों शाने चित कर दिया। उनके गुस्से से डर कर मुसन्निफ़ ने उनसे माफ़ी तलाफ़ी करके जान छुड़ाई और अब उन्होंने ये इरादा कर लिया कि अब वो इस बाईसाइकिल पर सवार नहीं होंगे। लेकिन उन्हें तो इसका शौक़ था और उनका ये शौक़ फिर उन पर हावी हो गया। वो फिर हिम्मत करके उस बाईसाइकिल पर सवार हो गए। इस मर्तबा वो जब दोबारा बाईसाइकिल को चलाने लगे तो एक बुज़ुर्ग के साथ टकरा गए और वो बेचारे बुज़ुर्ग वजीफ़ा पढ़ते हुए जा रहे थे। खैर मुसन्निफ़ को बड़ी शर्मिंदगी हुई। उन्होंने इन्हें उठाया और बहुत माफ़ी भी मांगी, लेकिन वो सिर्फ उन्हें घूरे ही जा रहे थे।
शौकत थानवी ने जब ये सूरत देखी तो बाईसाइकिल की तरफ मुतवज्जा हुए। अब उसकी हालत ये थी कि हैंडल बिल्कुल ही घूम चुका था और साइकिल की हालत भी बिल्कुल ख़राब हो गई थी। इसीलिए मुसन्निफ़ चोरों की तरह बाईसाइकिल को लिए हुए घर आ गए। जब घर पर आए और जो उनके बुज़ुर्गों ने उनके साथ सलूक किया वो बयान करते हुए उन्हें शर्म आती है। शौक़ हर इंसान को होता है, इसमें उम्र की कोई कैद नहीं होती। शौक़ इंसान को कम उम्री में भी हो सकता है, जवानी में और बुढ़ापे में भी। जब किसी चीज़ का शौक़ एक बार पैदा हो जाए तो इंसान उससे पीछा नहीं छोड़ सकता। वो शौक़ की तकमील में इस कदर अंधा हो जाता है कि वो उसकी तकमील के लिए ना तो किसी मसले की परवाह करता है और ना ही जायज़ या नाजायज़ ज़राए इख्तियार करने से बाज़ रहता है। इस हालत की कैफियत उस वक्त तक दूर नहीं होती जब तक उनका शौक़ पूरा नहीं हो जाता। इस सबक में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। जब तक मुसन्निफ़ का शौक़ पूरा नहीं हुआ, उन्होंने हर बार कोशिश करना चाहिए, लेकिन बिलाखिर जब वो उसमें नाकाम हो गए तो उन्हें इस बात की समझ आ गई कि अभी उनकी उम्र इस शौक़ को पूरा करने के लिए मुनासिब नहीं है। तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको बाईसाइकिल की तालीम सबक का ख़ुलासा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपको पता लग गया होगा कि इस सबक में क्या-क्या हुआ था और किस तरह हुआ था और इस सबक का मरकज़ी ख़याल क्या है। आपने बहुत अच्छे से इसे समझना है। अपना बहुत सारा ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मामा अज़मत नावल का खुलासा मुसन्निफ़ के हवाले के साथ। मामा अज़मत ये सबक है Sindh Board की फ़र्स्ट ईयर Urdu की दरसी किताब का। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब। हवाला मुसन्निफ़। इस नावल के मुसन्निफ़ हैं डिप्टी नज़ीर अहमद। मौलवी नज़ीर अहमद दहलवी का शुमार अज़ीम नसर निगारों और नावल निगारों में होता है। वो Urdu के पहले इस्लाही नावल निगार हैं। उन्होंने नावल भी इस्लाह मुआशरा के गर्ज़ से लिखे और बिलखुसूस ख़वातीन के इस्लाह को पेश नज़र रखा।
इनकी तहरीर में शगुफ्तगी और अदबी रख रखाव दिखाई देता है। उसलूब बयां दिलकश है और इनकी तहरीरों में तंग नज़री का अंसर नहीं मिलता। उन्होंने अपने नावलों में जो किरदार पेश किए हैं वो जीते जागते मालूम होते हैं। इन्हें मुहावरों के इस्तेमाल पर कुदरत हासिल है। मामा अज़मत। खुलासा। ये कहानी एक घराने की है जिसके सरबरा मौलवी साहब हैं। इस घर में एक मुलाजमा भी रहती हैं जिनका नाम है मामा अज़मत। इस घर में मौजूद तमाम ख़ातून की जहालत की वजह से मामा अज़मत, जो कि इस घर की मुलाजमा हैं, वो बहुत ज़्यादा नाजायज़ फ़ायदा उठा रही थीं और अपनी मक्कारियों के ज़रिए दोनों हाथों से घर को लूट रही थीं। लेकिन मौलवी साहब की एक बहू जिसका नाम अज़गरी था, वो इंतहाई सुघड़ खातून थी और पढ़ी लिखी भी थी। उन्होंने मामा अज़मत को मक्कारियों का जाल बिछाते देख लिया था, इसीलिए वो तमाम हालात का जायज़ा भी ले रही थीं। मामा अज़मत कुछ इस किस्म की हरकतें करती थीं कि बाज़ार से कुंजड़े यानी सब्ज़ी वाले, कसाई, बनिए, हलवाई, बज़ाज़, इन सब दुकानदारों से जो घर का सौदा सल्फ उधार लाती थीं, वो घर में ज़्यादा पैसे का बताती थीं या ऐसा करती थीं कि अपने घर का सौदा ख़रीद कर मालिक के हिसाब में लिखवा देती थीं या किसी पड़ोसी से तो पैसा वसूल कर लेती और इसका सामान दुकानदार से लेकर रकम अपने मालिक के हिसाब में डलवा देती थीं। अज़गरी, जो कि इस घर की एक निहायत सुघड़ खातून थी, उन्होंने तमाम हालात का जायज़ा ले लिया था। एक दिन घर के मालिक मौलवी साहब ने मामा अज़मत से अपनी बहू अज़गरी के सामने कहा कि जिन लोगों से तुम घर का सामान लेकर आई हो उनकी रकम अदा कर दो, क्योंकि मामा अज़मत एक निहायत चालाक खातून थी और वो हमेशा दरमियान में से रकम खुद खाती थीं। इसीलिए उन्होंने कहा कि मुझे तो ज़बानी हिसाब याद नहीं, कोई एक हिसाब थोड़ी देना है। बहुत से लोग हैं जिनमें बनिया यानी परचून वाला, बज़ाज़ यानी कपड़ा बेचने वाला, कसाई, कुंजड़ा यानी सब्ज़ी बेचने वाला और हलवाई वगैरह शामिल हैं। और सबसे बड़ा हिसाब तो हज़ारी मिल का है यानी कर्ज़ा देने वाले का, जो बहुत बड़ी रकम है। आप तमाम रकम मुझे दे दीजिए, मैं ख़ुद इन सब के पास जाकर आपके नाम पर ये रकम जमा करवा दूँगी। इस तरह हिसाब साफ़ हो जाएगा।
मामा अज़मत ने ये मशवरा इसीलिए दिया ताकि इसकी साजिश बेनकाब ना होने पाए, जिसके ज़रिए वो दुकानदारों से काफ़ी सामान लाकर या तो ख़ुद अपने घर ले जा चुकी थी या दूसरों को फ़रोख्त कर चुकी थी। मौलवी साहब तो एक सीधे साधे आदमी थे। वो मामा अज़मत को तमाम रकम देने को राज़ी हो गए, लेकिन उनकी बहू असगरी ने कहा कि जब उधार की रकम अदा ही करनी है तो मामा अज़मत के हाथों दुकानदारों को क्यों भेजें? दुकानदारों को घर पर ही बुलाकर अपने हाथ से इन्हें रकम अदा कर देते हैं। ये बात सुनकर मामा अज़मत के तो तोते ही उड़ गए, लेकिन मजबूरन उसे ऐसा करना ही पड़ा। इसने छुपकर दुकानदारों से मिलकर साजिश करना भी चाही और कुछ ले दे के इनका मुंह बंद करना भी चाहा, लेकिन अपने मकसद में नाकाम हो गई। दुकानदारों ने घर पर आकर उसकी तमाम पोल खोल दी। पता चला कि वो चुपके चुपके पूरे घर को तबाह करने में लगी हुई थी। मौलवी नज़ीर अहमद ने जिस घराने का जिक्र किया है, इसको सलीका शुआर ख़ातून असगरी ने अपने सुघड़पन और अक्लमंदी से तबाह होने से बचा लिया और अपने घर की मुलाजमा मामा अज़मत की साजिशों को बेनकाब करके फौरी तौर पर मुलाजमत से अलहदा कर दिया। तो Students, ये था नावल मामा अज़मत का ख़ुलासा। उम्मीद है आपको इस नावल के बारे में बहुत अच्छे से मालूम हो गया होगा और आपने इस तमाम नावल की स्टोरी को अच्छे से समझ भी लिया होगा। आपने इसको बहुत अच्छे से समझना है, इसके Khulasey को, क्योंकि इससे रिलेटेड आपके पास पेपर में क्वेश्चन आंसर्स भी आते हैं और एमसीक्यूज़ भी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे।
तो Students, आज हम आपको फ़र्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब का एक तंज़ो मज़ाह के सबक का बहवाला मुसन्निफ़ खुलासा बयान करेंगे। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
मैबल और मैं। मैबल और मैं ये सबक अहमद शाह पतरस बुखारी का लिखा हुआ है। अहमद शाह पतरस बुखारी Urdu और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों पर कादिर थे और साथ में कामयाब तर्जुमा लिखने वाले भी थे। लेकिन अपने मज़ाहिया मज़ामीन के मजमुआ जो है मज़ामीन पतरस की बदौलत इनका शुमार Urdu के मुमताज़ तरीन मज़ाह निगारों में होता है। पतरस एक ज़हीन और फ़नकार अदीब थे। इनका मुताला नहायत गहरा और मालूमात बहुत वसी थी। खुलासा मैबल और मैं, जैसा कि इसके उन्वान से ही ज़ाहिर होता है कि इस सबक में सिर्फ दो किरदार हैं, एक मैबल नामी कैम्ब्रिज की मगरबी तालिबा और दूसरा ख़ुद मुसन्निफ़ जो कि मशरक़ी माहौल में पले बड़े हैं और मगरबी तालीम के लिए एक मगरबी दरसगाह तक पहुँचे थे। मुसन्निफ़ लिखते हैं कि मुझ में और मैबल में हम जमात होने की वजह से राब्ता कायम हुआ। हम दोनों लेक्चर्स में एक साथ शरीक होते। दोनों की दिलचस्पियाँ भी बिल्कुल एक जैसी थीं, जैसे मुसव्वरी और मौसीकी का हम दोनों को शौक़ था। हम दोनों अदब के तालिब इल्म थे, किताबों पर बहस व मुबाहिसा करते थे। गोया हम में कई हैसियतों से यकजहती और हम आहंगी थी, यानी वो कई हैसियतों से एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते भी थे और बहुत सी बातों पर मुत्तफ़िक भी होते थे। क्योंकि इन दोनों ने बीसवीं सदी में परवरिश पाई थी, इसीलिए औरत मर्द की मसावात के कायल थे, यानी औरत और मर्द दोनों बराबर हैं, ये दोनों इस बात के कायल थे। मगर ये बात सिर्फ़ और सिर्फ रस्मी और ज़ाहिरी बात थी, वरना हम दोनों में अपनी अपनी बरतरी का जज्बा मौजूद था। मैबल अगर सिन्फ़ नाजुक से ताल्लुक़ होने के सबब अपने आप को रियायत का मुस्तहिक समझती तो मैं भी मर्द होने की हैसियत से अपनी बरतरी को कायम रखने की कोशिश करता।
ये बात मेरे लिए बड़ी तकलीफ़ थी कि मैबल का मुताला मुझसे ज़्यादा था। इसमें मेरे मर्दाना वक़ार को ठेस पहुंचती थी और मज़ीद ये कि मैबल मुझ पर अपनी आला ज़हनी सलाहियतों का असर कायम करना चाहती थी, यानी मैबल उन पर अपनी ज़हानत का ज़्यादा असर दिखाती थी कि वो मुसन्निफ़ से ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं। मैबल एक साथ बहुत सारी किताबें ख़रीद कर लाती थी और वो इस दावे से मुसन्निफ़ यानी पतरस बुखारी को दे कर जाती थी कि वो इनका बगौर मुताला कर चुकी हैं और वो चाहती हैं कि अब मुसन्निफ़ यानी पतरस बुखारी भी इनका मुताला कर लें और मुताला करने के बाद वो इस पर बहुत अच्छे से बहस भी करना चाहती थी। पतरस बुखारी शुरू में तो अपनी ज़हानत साबित करने के लिए किताबों को बहुत जी जान से पढ़ते रहे, लेकिन एक साथ इतनी सारी किताबों का मुताला करना उनके लिए मुश्किल होता गया। इसीलिए उन्होंने इसका एक आसान हल ये निकाला कि किताब को पढ़े बगैर ही उस पर तफसीली बहस करने लगे और कुछ वक्त तक वो इसी बात से काम चलाते रहे। आखिरकार मुसन्निफ़ के इस ज़मीर ने उनकी ख़ुद की बददयानती का एहसास दिलाया। वो इतने ज़्यादा परेशान हो गए कि वो बीमार हो गए। उन्होंने अपनी बीमारी में मैबल से बात की और इस बात का एतराफ़ कर लिया कि वो किताबों के बारे में अब तक जो राय देते रहे वो बग़ैर पढ़े देते रहे, यानी उन्होंने कभी भी किसी किताब को पढ़ा ही नहीं और ऐसे ही मैबल से बहस व मुबाहिसे में लग गए। लेकिन इस मौके पर भी मैबल ने अपनी ज़हनी बरतरी के फ़रेब को कायम रखते हुए मुसन्निफ़ को ये नहीं बताया कि उसने जो कहा है वो भी किताबों के मुताले के बगैर ही कहा है। मैबल का ये फ़रेब मुसन्निफ़ पर उस वक्त खुला जब मुसन्निफ़ ने उसकी दी हुई किताबों को खोला और उसे पता चला कि उसके तो बाज़ सफ़े भी नहीं काटे गए हैं। जब वो सफ़े काटे ही नहीं गए तो इसका मतलब मैबल ने उन्हें पढ़ा ही नहीं। तब मुसन्निफ़ को औरत और मर्द की बराबरी में कोई शक नहीं रहा। जिस तरह से मगरिब में इसी बात को तस्लीम किया जाता है कि मर्द और औरत दोनों बराबर हैं, लेकिन मशरिक़ी तालीम इस बात के बरक्स है। इसमें मर्द हज़रात को बरतरी हासिल है, लेकिन फ़रेब में मर्द और औरत दोनों ही बराबर हैं। इस Khulasey से हमें ये पता लगता है कि औरत और मर्द किसी और बात में बराबर हों या ना हों, लेकिन फ़रेब देने में दोनों ही बराबर हैं।
तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से इस सबक के बारे में समझ में आ गया होगा और आपने अपने तमाम कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर कर लिए होंगे। आपने इसको गौर से पढ़ना है क्योंकि इससे रिलेटेड पेपर में आपके पास क्वेश्चंस भी आते हैं और साथ में साथ एमसीक्यूज़ में भी इससे रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है PardhaiGhar. अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है PardhaiGhar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको फ़र्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब के एक सबक आज़ादी की राह में का खुलासा बयान करेंगे बहवाला मुसन्निफ़ के साथ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
आज़ादी की राह में मुसन्निफ़ का हवाला। इस सबक की मुसन्निफ़ा हैं ख़दीजा मस्तूर। ख़दीजा मस्तूर 1927 में लखनऊ में पैदा हुई और उनका इंतकाल 1982 में हुआ। ख़दीजा मस्तूर को 20वीं सदी की अहले कलम शख्सियात में मुमताज़ मुकाम हासिल है। ख़दीजा मस्तूर के अफ़सानों और नावलों की अहम ख़ुसूसियात इनका हकीकत पसंदाना अंदाज़ है। वो जो कुछ हकीकत पसंदाना निगाह से देखती हैं, बेझिझक बयान करने में आर महसूस नहीं करती। इनकी तहरीरों में हमें इंसान और इंसानियत से लगाव दिखाई देता है। इनकी तहरीर से मोहब्बत का झरना बहता दिखाई देता है। वो अपने तमाम एहसासात के साथ इंसानों से हमदर्दी रखती हैं और इसका इजहार अपनी तहरीरों में करती हैं। आज़ादी की राह में खुलासा।
सबक आज़ादी की राह में खदीजा मस्तूर ने तकसीम हिंदुस्तान से कबल का एक वाक़या बयान किया है, जो एक अंग्रेज़ अफसर और मुसलमान के दरमियान रोनुमा हुआ। नावल की हीरोइन के वालिद एक सरकारी दफ्तर में मुलाजिम थे। वो अंग्रेज़ों से सख्त नफ़रत करते थे, मगर सरकारी मुलाजिम होने की वजह से उनकी ताबेदारी करने पर मजबूर थे। एक दिन इन्हें इतला मिली कि अंग्रेज़ अफसर इस इलाके के दौरे पर आने वाला है। ये इतला मिलते ही आलिया के वालिद पहले से मसरूफ़ हो गए, क्योंकि अंग्रेज़ अफसर के इस्तकबाल, क़याम और तआम का इंतज़ाम इनको ही करना था। जिस दिन वो इंतज़ामात में मसरूफ़ थे, उस दिन बहुत देर से घर आए। जब आलिया के वालिद घर आए तो उन्होंने अपने घर वालों को हिदायत की कि वो कल रात को इस अंग्रेज़ अफसर को खाने पर मदऊ करेंगे, इसीलिए खाना नहायत एहतमाम के साथ तैयार किया जाए। ये सुनकर आलिया की वालदा आलिया के वालिद का मजाक उड़ाने लगी कि एक तरफ तो तुम अंग्रेज़ों से नफ़रत करते हो और इन्हें बुरा भला भी कहते हो, दूसरी तरफ तुम्हारे खुशामदाना रवैया का ये हाल है कि तुम इनकी खातिर मदारत का इंतज़ाम भी कर रहे हो। वो अपनी बीवी को इस तानाज़नी से नाराज़ होकर कहता है कि अगर अंग्रेज़ अफसर की खुशामद ना करूं तो तुम भीख मांगने पर मजबूर हो जाओगे। दूसरे रोज़ आलिया के वालिद सुबह ही दफ्तर चले गए। वो हस्बे मामूल दोपहर को घर नहीं आए। आलिया और इसकी वालदा खाना पकाने के इंतज़ाम में मसरूफ़ रहीं और कई किस्म के खाने तैयार किए, जिनमें कबाब और कोफ्ते भी थे। आलिया के वालिद अभी तक भी घर नहीं पहुँचे थे। इस ताख़ीर पर आलिया और इसकी वालदा बेहद परेशान थीं। वो इसी घबराहट में थीं कि दावत का इंतज़ाम कराने के बाद वो अभी तक घर क्यों नहीं आए। अचानक दफ्तर का एक चौकीदार भागता हुआ आया और बगैर इजाज़त घर के अंदर दाखिल हो गया और उसने कहा कि मुआयने के दौरान अंग्रेज़ अफसर ने आलिया के वालिद को गालियाँ दी और दोनों में किसी बात पर झगड़ा हो गया। वो इस ज़िल्लत को बर्दाश्त ना कर सके और रोल से अंग्रेज़ का सर फाड़ दिया। इस पर पुलिस इन्हें गिरफ़्तार करके ले गई। ये खबर मिलते ही घर में कोहराम मच गया।
माँ बेटी ज़ारो कतार रोने लगी और दोनों ने पुलिस स्टेशन जाने का इरादा किया, मगर मुलाजिम ने इन्हें जाने नहीं दिया। जब ये इतला आलिया के चचा और मामू को मिली तो मामू ने अंग्रेज़ों की हिमायत में ये कहकर मदद करने से इनकार कर दिया कि इकदाम कत्ल बड़ा जुर्म है, ऐसे आदमी के अहले खाना की मदद करना ख़तरे से खाली नहीं है। आलिया के चचा ने सबको तसल्ली दी और घर का सामान बंधवा कर तांगों में लदवा दिया और वो ख़ुद वहाँ से रुखसत होने लगे। तांगा अभी चलना शुरू ही किया था कि आलिया की नज़र इसके school की ईसाई निगरान पर पड़ी। वो दौड़ती हुई उनकी तरफ आ रही थी। ईसाई औरत ने इन लोगों से अपने हमदर्दाना जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि तुम सब खुशी से रहना, गम करने की ज़रूरत नहीं है। आलिया के वालिद शरीफ आदमी हैं, तुम्हारा मुल्क ज़रूर आज़ाद होगा। और इसके बाद वो ईसाई औरत खुदा हाफिज़ कहकर तांगे से दूर हट गई और वो लोग भी रवाना हो गए। ये मज़मून ख़दीजा मस्तूर के मशहूर नावल आंगन से लिया गया है। आंगन ख़ुद एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे मुराद वो मुस्लिम माशरा है जिसके अफराद सियासी तौर पर बटे हुए थे। कोई मुस्लिम लीग में था तो कोई कांग्रेस में। गर्ज़ ये नावल क़याम पाकिस्तान से पहले मुसलमानों की जद्दोजहद आज़ादी का एक मुअस्सर बयान है। इस सबक में जैसा कि इस उन्वान से ज़ाहिर है कि आज़ादी की राह में क्या कुछ होता है और क्या कुछ करना पड़ता है। उस वक्त मुसलमान अंग्रेज़ों की मुलाज़मत तो करते थे, लेकिन उनके तर्ज़ अमल से मालूम होता था कि वो अंग्रेज़ों से नफ़रत करते हैं। मुसलमान अंग्रेज़ों का महकूम ज़रूर था, लेकिन अपनी इस्लामी गैरियत और हमियत को पामाल होते नहीं देख सकता था। गोया हर मुसलमान आज़ादी की राह में एक सच्चा मुजाहिद था। तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको आज़ादी की राह में सबक का खुलासा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और इसका मरकज़ी ख़याल भी समझ में आ गया होगा। आपने इसको बहुत अच्छे से समझना है क्योंकि इससे रिलेटेड आपके पेपर में खुलासा आ सकता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको फर्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब के सिन्फ़ यानी तंज़ व मज़ाह से एक सबक का खुलासा बहवाला मुसन्निफ़ बयान करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
बाईसाइकिल की तालीम। ये सबक मोहम्मद उमर शौकत थानवी का लिखा हुआ है। मोहम्मद उमर शौकत थानवी 1907 में पैदा हुए और 1963 में उनका इंतकाल हुआ। नाम मोहम्मद उमर था और शौकत तखल्लुस के तौर पर इस्तेमाल होता था और शौकत थानवी के नाम से मशहूर हुए। यूपी के मशहूर कस्बे थाना भून के रहने वाले थे। शौकत थानवी की ज़बान बहुत सादा, आम फहम और शगुफ्ता है। इनकी तहरीरों में बला की रवानी है। वो अपनी इल्मियत का मुज़ाहिरा नहीं करते, बल्कि वाक़यात को ऐसी तरतीब और ऐसे अंदाज़ में पेश करते हैं कि संजीदा आदमी भी बेलब होने पर मजबूर हो जाता है। यही इनके फ़न की कामयाबी का राज़ है और इसीलिए इनकी तहरीरों को ज़बरदस्त अवामी मकबूलियत हासिल हुई। बाईसाइकिल की तालीम। खुलासा। ये खुलासा मुसन्निफ़ ने अपने बचपन के दौर की एक कहानी बयान की है, जिनमें उन्होंने बताया है कि बचपन में मुसन्निफ़ यानी शौकत थानवी अपने दूसरे हम उम्रों को जब बाईसाइकिल पर सवार हुआ देखते थे तो उनमें भी बाईसाइकिल का शौक़ पैदा हुआ। अगरचा कद अभी इतना नहीं हुआ था कि पैर पैडल तक आसानी से पहुंच जाता, लेकिन फिर भी उनके अंदर शौक़ बढ़ता गया और इश्क की सूरत इख्तियार कर गया। उन्हें हर वक्त इसी बात की आरज़ू रहती कि बाईसाइकिल पर बैठकर अपने हम उम्रों के साथ हवा में तैरते फिरें। इसी का तज़किरा करते और ख्वाब भी बाईसाइकिल के नज़र आते। मुसन्निफ़ के बुज़ुर्गों को इसका इल्म था। वो उनकी इस कैफियत से बहुत ज़्यादा तंग थे, इसीलिए वो मुसन्निफ़ को हमेशा मुतमईन करने की फ़िक्र में लगे रहते। उनके बड़ों का कहना ये था कि पहले वो सवार होना सीख लें, फिर वो मुसन्निफ़ को बाईसाइकिल ख़रीद कर दे देंगे।
लेकिन मुसन्निफ़ ने ये ज़िद लगाई कि पहले ख़रीद कर दें, फिर वो सीखेंगे। आखिर दोनों की बात इस बात पर आकर ठहरी कि किसी पुरानी बाईसाइकिल पर पहले सवार होने की मश्क कर लें और फिर अगर वो सीख गए तो फिर उनके बड़े उन्हें ख़रीद कर भी दे देंगे। आखिरकार इस बात पर मुसन्निफ़ भी राज़ी हो गए और उन्होंने किसी पुरानी बाईसाइकिल पर सवार होने की मश्क कर ली। शौक़ भी क्या चीज़ है, जायज़ नाजायज़ की तमीज़ ही उठा देता है। इसकी तकमील में जो भी ज़राए इख्तियार किए जाएँ दुरुस्त ही मालूम होते हैं। चुनाचा एक दिन एक बुज़ुर्ग अपनी बाईसाइकिल पर सवार मुसन्निफ़ के घर उनसे मिलने आए और उन्होंने अपनी बाईसाइकिल को बाग की सड़क के किनारे खड़ा किया। मुसन्निफ़ के अंदर जो शौक़ था बाईसाइकिल चलाने का, उन्होंने उसकी इब्तिदा शुरू कर दी, यानी वो उस बुज़ुर्ग की बाईसाइकिल पर अपनी मश्क करना चाहते थे, इसीलिए वो उसे अपने साथ ले गए। जब उन्होंने पैडल पर पाँव रख कर दूसरा पैर उठाया तो बाईसाइकिल एक तरफ लेट गई और मुसन्निफ़ उसके अंदर फंस गए। लेकिन उन्होंने फिर भी इसकी परवाह नहीं की और उन्होंने दोबारा कोशिश की और अब वो साइकिल थोड़ी दूर चली और फिर इसी तरह से दोबारा गिर गई और इस तरीके से गिरी कि मुसन्निफ़ भी बाईसाइकिल के साथ कलाबाजी खाते हुए नीचे गिर गए। इसके बावजूद भी मुसन्निफ़ कोशिश करते रहे। अब मुसन्निफ़ को इस हद तक मश्क हो गई थी कि वो बाईसाइकिल के साथ गिरते नहीं थे, संभल जाते थे। चुनाचा वो एक दरख्त का सहारा लेकर उसकी गद्दी पर बैठ गए और बाईसाइकिल को छोड़ दिया। ये बड़ी तेज़ी से चली। खैर ये हुई कि वो नाले के पुल से टकरा गई और हम मुंह के बल गिर पड़े। अगर ऐसा ना होता तो यकीनन नाले में ही गिरते। दूसरी मर्तबा वो फिर बाईसाइकिल पर सवार हो गए। अब की मर्तबा तो उनके सामने धोबनें आ गईं और उन्होंने लाख बचने की कोशिश की, लेकिन फिर भी वो उनसे टकरा गए और उन धोबनों में से एक बूढ़ी धोबन ने उन्हें चारों शाने चित कर दिया। उनके गुस्से से डर कर मुसन्निफ़ ने उनसे माफ़ी तलाफ़ी करके जान छुड़ाई और अब उन्होंने ये इरादा कर लिया कि अब वो इस बाईसाइकिल पर सवार नहीं होंगे।
लेकिन उन्हें तो इसका शौक़ था और उनका ये शौक़ फिर उन पर हावी हो गया। वो फिर हिम्मत करके उस बाईसाइकिल पर सवार हो गए। इस मर्तबा वो जब दोबारा बाईसाइकिल को चलाने लगे तो एक बुज़ुर्ग के साथ टकरा गए और वो बेचारे बुज़ुर्ग वजीफ़ा पढ़ते हुए जा रहे थे। खैर, मुसन्निफ़ को बड़ी शर्मिंदगी हुई। उन्होंने इन्हें उठाया और बहुत माफ़ी भी मांगी, लेकिन वो सिर्फ उन्हें घूरे ही जा रहे थे। शौकत थानवी ने जब ये सूरत देखी तो बाईसाइकिल की तरफ मुतवज्जा हुए। अब उसकी हालत ये थी कि हैंडल बिल्कुल ही घूम चुका था और साइकिल की हालत भी बिल्कुल ख़राब हो गई थी। इसीलिए मुसन्निफ़ चोरों की तरह बाईसाइकिल को लिए हुए घर आ गए। जब घर पर आए और जो उनके बुज़ुर्गों ने उनके साथ सलूक किया वो बयान करते हुए उन्हें शर्म आती है। शौक़ हर इंसान को होता है, इसमें उम्र की कोई कैद नहीं होती। शौक़ इंसान को कम उम्री में भी हो सकता है, जवानी में और बुढ़ापे में भी। जब किसी चीज़ का शौक़ एक बार पैदा हो जाए तो इंसान उससे पीछा नहीं छोड़ सकता। वो शौक़ की तकमील में इस कदर अंधा हो जाता है कि वो उसकी तकमील के लिए ना तो किसी मसले की परवाह करता है और ना ही जायज़ या नाजायज़ ज़राए इख्तियार करने से बाज़ रहता है। इस हालत की कैफियत उस वक्त तक दूर नहीं होती जब तक उनका शौक़ पूरा नहीं हो जाता। इस सबक में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। जब तक मुसन्निफ़ का शौक़ पूरा नहीं हुआ, उन्होंने हर बार कोशिश करना चाहिए, लेकिन बिलाखिर जब वो उसमें नाकाम हो गए तो उन्हें इस बात की समझ आ गई कि अभी उनकी उम्र इस शौक़ को पूरा करने के लिए मुनासिब नहीं है। तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको बाईसाइकिल की तालीम सबक का ख़ुलासा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपको पता लग गया होगा कि इस सबक में क्या-क्या हुआ था और किस तरह हुआ था और इस सबक का मरकज़ी ख़याल क्या है। आपने बहुत अच्छे से इसे समझना है। अपना बहुत सारा ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मामा अज़मत नावल का खुलासा मुसन्निफ़ के हवाले के साथ। मामा अज़मत ये सबक है Sindh Board की फ़र्स्ट ईयर Urdu की दरसी किताब का। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब। हवाला मुसन्निफ़। इस नावल के मुसन्निफ़ हैं डिप्टी नज़ीर अहमद। मौलवी नज़ीर अहमद दहलवी का शुमार अज़ीम नसर निगारों और नावल निगारों में होता है। वो Urdu के पहले इस्लाही नावल निगार हैं। उन्होंने नावल भी इस्लाह मुआशरा के गर्ज़ से लिखे और बिलखुसूस ख़वातीन के इस्लाह को पेश नज़र रखा। इनकी तहरीर में शगुफ्तगी और अदबी रख रखाव दिखाई देता है। उसलूब बयां दिलकश है और इनकी तहरीरों में तंग नज़री का अंसर नहीं मिलता। उन्होंने अपने नावलों में जो किरदार पेश किए हैं वो जीते जागते मालूम होते हैं। इन्हें मुहावरों के इस्तेमाल पर कुदरत हासिल है। मामा अज़मत खुलासा। ये कहानी एक घराने की है जिसके सरबराह मौलवी साहब हैं। इस घर में एक मुलाजमा भी रहती हैं जिनका नाम है मामा अज़मत। इस घर में मौजूद तमाम ख़ातून की जहालत की वजह से मामा अज़मत, जो कि इस घर की मुलाजमा हैं, वो बहुत ज़्यादा नाजायज़ फ़ायदा उठा रही थीं और अपनी मक्कारियों के ज़रिए दोनों हाथों से घर को लूट रही थीं। लेकिन मौलवी साहब की एक बहू जिसका नाम अज़गरी था, वो इंतहाई सुघड़ ख़ातून थी और पढ़ी लिखी भी थी। उन्होंने मामा अज़मत को मक्कारियों का जाल बिछाते देख लिया था, इसीलिए वो तमाम हालात का जायज़ा भी ले रही थीं। मामा अज़मत कुछ इस किस्म की हरकतें करती थीं कि बाज़ार से कुंजड़े यानी सब्ज़ी वाले, कसाई, बनिए, हलवाई, बज़ाज़, इन सब दुकानदारों से जो घर का सौदा सल्फ उधार लाती थीं वो घर में ज़्यादा पैसे का बताती थीं, या ऐसा करती थीं कि अपने घर का सौदा ख़रीद कर मालिक के हिसाब में लिखवा देती थीं, या किसी पड़ोसी से तो पैसा वसूल कर लेती और इसका सामान दुकानदार से लेकर रकम अपने मालिक के हिसाब में डलवा देती थीं। अज़गरी, जो कि इस घर की एक निहायत सुघड़ खातून थी, उन्होंने तमाम हालात का जायज़ा ले लिया था। एक दिन घर के मालिक मौलवी साहब ने मामा अज़मत से अपनी बहू अज़गरी के सामने कहा कि जिन लोगों से तुम घर का सामान लेकर आई हो उनकी रकम अदा कर दो।
क्योंकि मामा अज़मत एक निहायत चालाक खातून थी और वो हमेशा दरमियान में से रकम खुद खाती थीं, इसीलिए उन्होंने कहा कि मुझे तो ज़बानी हिसाब याद नहीं, कोई एक हिसाब थोड़ी देना है। बहुत से लोग हैं जिनमें बनिया यानी परचून वाला, बज़ाज़ यानी कपड़ा बेचने वाला, कसाई, कुंजड़ा यानी सब्ज़ी बेचने वाला और हलवाई वगैरह शामिल हैं। और सबसे बड़ा हिसाब तो हज़ारी मिल का है, यानी कर्ज़ा देने वाले का, जो बहुत बड़ी रकम है। आप तमाम रकम मुझे दे दीजिए, मैं ख़ुद इन सब के पास जाकर आपके नाम पर ये रकम जमा करवा दूँगी। इस तरह हिसाब साफ़ हो जाएगा। मामा अज़मत ने ये मशवरा इसीलिए दिया ताकि इसकी साजिश बेनकाब ना होने पाए, जिसके ज़रिए वो दुकानदारों से काफ़ी सामान लाकर या तो ख़ुद अपने घर ले जा चुकी थी या दूसरों को फ़रोख्त कर चुकी थी। मौलवी साहब तो एक सीधे साधे आदमी थे, वो मामा अज़मत को तमाम रकम देने को राज़ी हो गए, लेकिन उनकी बहू असगरी ने कहा कि जब उधार की रकम अदा ही करनी है तो मामा अज़मत के हाथों दुकानदारों को क्यों भेजें? दुकानदारों को घर पर ही बुलाकर अपने हाथ से इन्हें रकम अदा कर देते हैं। ये बात सुनकर मामा अज़मत के तो तोते ही उड़ गए, लेकिन मजबूरन उसे ऐसा करना ही पड़ा। इसने छुपकर दुकानदारों से मिलकर साजिश करना भी चाही और कुछ ले दे के इनका मुंह बंद करना भी चाहा, लेकिन अपने मकसद में नाकाम हो गई। दुकानदारों ने घर पर आकर उसकी तमाम पोल खोल दी। पता चला कि वो चुपके चुपके पूरे घर को तबाह करने में लगी हुई थी। मौलवी नज़ीर अहमद ने जिस घराने का जिक्र किया है, इसको सलीका शुआर ख़ातून असगरी ने अपने सुघड़पन और अक्लमंदी से तबाह होने से बचा लिया और अपने घर की मुलाजमा मामा अज़मत की साजिशों को बेनकाब करके फौरी तौर पर मुलाजमत से अलहदा कर दिया। तो Students, ये था नावल मामा अज़मत का ख़ुलासा। उम्मीद है आपको इस नावल के बारे में बहुत अच्छे से मालूम हो गया होगा और आपने इस तमाम नावल की स्टोरी को अच्छे से समझ भी लिया होगा। आपने इसको बहुत अच्छे से समझना है, इसके Khulasey को, क्योंकि इससे रिलेटेड आपके पास पेपर में क्वेश्चन आंसर्स भी आते हैं और एमसीक्यूज़ भी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको फ़र्स्ट ईयर की Urdu की दरसी किताब का एक तंज़ो मज़ाह के सबक का बहवाला मुसन्निफ़ खुलासा बयान करेंगे। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
PardhaiGhar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
मैबल और मैं। मैबल और मैं ये सबक अहमद शाह पतरस बुखारी का लिखा हुआ है। अहमद शाह पतरस बुखारी Urdu और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों पर कादिर थे और साथ में कामयाब तर्जुमा लिखने वाले भी थे। लेकिन अपने मज़ाहिया मज़ामीन के मजमुआ जो है मज़ामीन पतरस की बदौलत इनका शुमार Urdu के मुमताज़ तरीन मज़ाह निगारों में होता है। पतरस एक ज़हीन और फ़नकार अदीब थे। इनका मुताला नहायत गहरा और मालूमात बहुत वसी थी। ख़ुलासा मैबल और मैं, जैसा कि इसके उन्वान से ही ज़ाहिर होता है कि इस सबक में सिर्फ दो किरदार हैं, एक मैबल नामी कैम्ब्रिज की मगरबी तालिबा और दूसरा ख़ुद मुसन्निफ़ जो कि मशरक़ी माहौल में पले बड़े हैं और मगरबी तालीम के लिए एक मगरबी दरसगाह तक पहुँचे थे। मुसन्निफ़ लिखते हैं कि मुझ में और मैबल में हम जमात होने की वजह से राब्ता कायम हुआ। हम दोनों लेक्चर्स में एक साथ शरीक होते। दोनों की दिलचस्पियाँ भी बिल्कुल एक जैसी थीं, जैसे मुसव्वरी और मौसीकी का हम दोनों को शौक़ था। हम दोनों अदब के तालिब इल्म थे, किताबों पर बहस व मुबाहिसा करते थे। गोया हम में कई हैसियतों से यकजहती और हम आहंगी थी, यानी वो कई हैसियतों से एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते भी थे और बहुत सी बातों पर मुत्तफ़िक भी होते थे। क्योंकि इन दोनों ने बीसवीं सदी में परवरिश पाई थी, इसीलिए औरत मर्द की मसावात के कायल थे, यानी औरत और मर्द दोनों बराबर हैं, ये दोनों इस बात के कायल थे। मगर ये बात सिर्फ़ और सिर्फ रस्मी और ज़ाहिरी बात थी।
वरना हम दोनों में अपनी अपनी बरतरी का जज्बा मौजूद था। मैबल अगर सिन्फ़ नाजुक से ताल्लुक़ होने के सबब अपने आप को रियायत का मुस्तहिक समझती तो मैं भी मर्द होने की हैसियत से अपनी बरतरी को कायम रखने की कोशिश करता। ये बात मेरे लिए बड़ी तकलीफ़ थी कि मैबल का मुताला मुझसे ज़्यादा था। इसमें मेरे मर्दाना वक़ार को ठेस पहुंचती थी और मज़ीद ये कि मैबल मुझ पर अपनी आला ज़हनी सलाहियतों का असर कायम करना चाहती थी, यानी मैबल उन पर अपनी ज़हानत का ज़्यादा असर दिखाती थी कि वो मुसन्निफ़ से ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं। मैबल एक साथ बहुत सारी किताबें ख़रीद कर लाती थी और वो इस दावे से मुसन्निफ़ यानी पतरस बुखारी को दे कर जाती थी कि वो इनका बगौर मुताला कर चुकी हैं और वो चाहती हैं कि अब मुसन्निफ़ यानी पतरस बुखारी भी इनका मुताला कर लें और मुताला करने के बाद वो इस पर बहुत अच्छे से बहस भी करना चाहती थी। पतरस बुखारी शुरू में तो अपनी ज़हानत साबित करने के लिए किताबों को बहुत जी जान से पढ़ते रहे, लेकिन एक साथ इतनी सारी किताबों का मुताला करना उनके लिए मुश्किल होता गया। इसीलिए उन्होंने इसका एक आसान हल ये निकाला कि किताब को पढ़े बगैर ही उस पर तफसीली बहस करने लगे और कुछ वक्त तक वो इसी बात से काम चलाते रहे। आखिरकार मुसन्निफ़ के इस ज़मीर ने उनकी ख़ुद की बददयानती का एहसास दिलाया। वो इतने ज़्यादा परेशान हो गए कि वो बीमार हो गए। उन्होंने अपनी बीमारी में मैबल से बात की और इस बात का एतराफ़ कर लिया कि वो किताबों के बारे में अब तक जो राय देते रहे वो बग़ैर पढ़े देते रहे, यानी उन्होंने कभी भी किसी किताब को पढ़ा ही नहीं और ऐसे ही मैबल से बहस व मुबाहिसे में लग गए। लेकिन इस मौके पर भी मैबल ने अपनी ज़हनी बरतरी के फ़रेब को कायम रखते हुए मुसन्निफ़ को ये नहीं बताया कि उसने जो कहा है वो भी किताबों के मुताले के बगैर ही कहा है। मैबल का ये फ़रेब मुसन्निफ़ पर उस वक्त खुला जब मुसन्निफ़ ने उसकी दी हुई किताबों को खोला और उसे पता चला कि उसके तो बाज़ सफ़े भी नहीं काटे गए हैं। जब वो सफ़े काटे ही नहीं गए तो इसका मतलब मैबल ने उन्हें पढ़ा ही नहीं। तब मुसन्निफ़ को औरत और मर्द की बराबरी में कोई शक नहीं रहा। जिस तरह से मगरिब में इसी बात को तस्लीम किया जाता है कि मर्द और औरत दोनों बराबर हैं, लेकिन मशरिक़ी तालीम इस बात के बरक्स है। इसमें मर्द हज़रात को बरतरी हासिल है।
लेकिन फ़रेब में मर्द और औरत दोनों ही बराबर हैं। इस Khulasey से हमें ये पता लगता है कि औरत और मर्द किसी और बात में बराबर हों या ना हो, लेकिन फ़रेब देने में दोनों ही बराबर हैं। तो Students, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से इस सबक के बारे में समझ में आ गया होगा और आपने अपने तमाम कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर कर लिए होंगे। आपने इसको गौर से पढ़ना है क्योंकि इससे रिलेटेड पेपर में आपके पास क्वेश्चंस भी आते हैं और साथ में साथ एमसीक्यूज़ में भी इससे रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।